Hello friends, mathematics power channel में आपका स्वागत है। और हम लोग CPM/PERT subject civil engineering का शुरू करने जा रहे हैं और इसमें हम लोग चैप्टर नंबर वन हमारा प्रोजेक्ट मैनेजमेंट शुरू कर रहे हैं। अब हम लोग डिफाइन करते हैं सबसे पहले प्रोजेक्ट क्या होता है। प्रोजेक्ट कोई भी काम हम लोग जो करते हैं, कोई सा भी काम हो, जिसका एक स्पेसिफिक पर्पस होना चाहिए। या तो हम उस काम को अकेले करेंगे या फिर उस काम को कुछ ग्रुप बना के और उस काम को परफॉर्म करेंगे, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, प्रोजेक्ट बोलेंगे। कोई भी प्रोजेक्ट अगर हम शुरू करते हैं तो हमारा प्रोजेक्ट शुरू करने के पीछे तीन मकसद होता है। सबसे पहले समझते हैं कि प्रोजेक्ट है क्या। तो प्रोजेक्ट कोई भी काम जो हम करते हैं वही प्रोजेक्ट है। जैसे आज हमको एक लाइफ में अगर कुछ करना है तो सबसे पहले हमको सोचते हैं कि हम ठीक है, हम जॉब जॉब लेना है हमको, ठीक है। तो अभी अगर हमारा ग्रेजुएशन हो गया है मान लीजिए, तो हम लोग को क्या करना है, एक जॉब लेना है। तो हम सिविल इंजीनियरिंग सोचते हैं क्या कि गेट निकाल लेते हैं, चाहे ई एस सी निकाल लेते हैं, चाहे बहुत मेरे जैसा गरीब लोग हैं तो S S C J E निकाल लेते हैं, है कि नहीं। कम से कम S S C J E तो निकलेगा ना भाई। गेट ई एस सी ठीक है भाई, थोड़ा हार्ड पड़ जाता है हमारे सिविल इंजीनियरिंग के लिए, ठीक है। हम बेसिक स्टूडेंट के तरफ बात करते हैं, ठीक है। ये हाई फाई नहीं कि एकदम हाँ गेट में सौ नंबर अस्सी नंबर ये सब कहने का बात है, ठीक है। जो एक्चुअल बात है वो एक्चुअल पे बात चलता है यहाँ पे, ठीक है। तो सपोज़ कीजिए कि एक हमारा एवरेज टारगेट हो गया कि चलिए गेट में हमको सर चालीस पचास नंबर ला लेना है जिससे हम एम टेक कहीं से कर सके। तो ये एक हमारा ये एम हो गया और इस पर हमारा प्रोजेक्ट चलेगा। क्या चलेगा, तैयारी चल शुरू कर देंगे हम, चालीस पचास नंबर का तैयारी करेंगे। एक माइंड में उतना ज़्यादा स्ट्रेस भी नहीं लेंगे और एक नॉर्मल तरीका से तैयारी करेंगे और अचीव भी कर सकते हैं, ठीक है। पहले ही बार तैयारी शुरू कर रहे हैं और पहले ही बार सोच लिए हैं कि नहीं हम सौ में सौ लाएंगे, सौ में नब्बे लाएंगे, तो that is not thing. हाँ ठीक है, आपका अगर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है आप तो ठीक है, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो बेसिक स्टूडेंट ज़्यादातर होता है, सेवेंटी परसेंट तो बेसिक स्टूडेंट ही होते हैं, एवरेज स्टूडेंट होते हैं, कुछ बिलो एवरेज भी होते हैं। तो उन सब के लिए कि ठीक है भाई, एक आप मॉडरेट टारगेट फिक्स कीजिए और उसके हिसाब से काम कीजिए, ठीक है। तो टारगेट भी अपने आ, हिंदी में एक वर्ड है औकात, तो टारगेट भी अपना औकात के हिसाब से ही सिलेक्ट करना चाहिए, ठीक है। तो कोई भी प्रोजेक्ट है, एग्जाम्पल की S S C J E का तैयारी करना एक प्रोजेक्ट है, तो उसको हम लोग क्या चाहेंगे, तीन ऑब्जेक्टिव लेके इस चीज़ का तैयारी करना हम शुरू करेंगे कि इस तैयारी को हम कितना जल्दी से जल्दी ख़त्म कर दें कि ठीक है, एक साल छः महीना, छः महीना, सात महीना, आठ महीना, नौ महीना में हम लोग कितना जल्दी इसका कोर्स ख़त्म कर ले, एक दो महीना टेस्ट सीरीज दे ले, एग्जाम दिए और एग्जाम निकल गया और हमारा फिर एक दो साल के प्रोसेस के बाद जॉब भी लग गया। तो ये हमारा एक क्या हुआ, ऑब्जेक्टिव हुआ।
फिर हम लोग इस तैयारी में ये भी सोचेंगे कि हम लोग बहुत कम से कम टाइम लगाएँ, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि पाँच साल हमको तैयारी में लग जाए, S S C J E जैसे एग्ज़ाम को अगर पाँच साल तैयारी में लग रहा है तो दिक्कत का बात है, क्योंकि फिर पाँच साल अगर आप इसमें दे रहे हैं तो समझ जाइए, क्योंकि अभी जो सिचुएशन है वो एग्ज़ाम का ही प्रोसेस दो साल का हो जाता है, एग्ज़ाम से लेके ज्वाइनिंग तक का प्रोसेस दो तीन साल का प्रोसेस हो जाता है। तो अगर आपका तैयारी में ही पाँच साल छः साल लग रहा है तो फिर दस साल, तो वो कोई मतलब थोड़ी ना है, तो छोड़ दीजिए तैयारी, ठीक है। तो एक लिमिट होना चाहिए, एक टाइम का लिमिट होना चाहिए, साल, एक साल, दो साल, तीन साल तक चलता है, ठीक है। अब तीन साल से ज़्यादा, चार साल से ज़्यादा अगर आप तैयारी में लगा रहे हैं तो मतलब तीन साल से ज़्यादा क्या, तीन साल बहुत मैक्सिमम हो गया, ठीक है। तो ये सब ऑब्जेक्टिव लेके चलते हैं। फिर हम लोग ये देखते हैं कि हमारे पास जो रिसोर्स है उसका हम लोग मैक्सिमम यूटिलाइज कर सके, ठीक है। तो ये तीन ऑब्जेक्टिव हो गया, क्या क्या, कि मिनिमम कॉस्ट में, मिनिमम टाइम में और मैक्सिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्स करे, ये तीन ऑब्जेक्टिव हुआ, ठीक। कोई भी रिसोर्स जो होता है वो कंटेन करता है बहुत सारा कंपोनेंट को, जैसे उसमें कुछ जॉब्स होते हैं, कुछ एक्टिविटीज होता है, कुछ टास्क होता है, ठीक है। तो और ये सारा चीज़ जो है ये एक दूसरे से रिलेटेड होता है। और ये जब प्रोजेक्ट ख़त्म होगा, मतलब हम बोलेंगे कि प्रोजेक्ट ख़त्म हुआ, तो इसका मतलब है कि ये सारा चीज़ जो, ये सारा टास्क, तो एक्टिविटी, जॉब, परफॉर्मेंस, ये सारा चीज़ जो है ये सब एक साथ में ख़त्म होगा, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं कि कोई भी प्रोजेक्ट है अगर, तो वो किसी स्पेसिफिक टाइम पे शुरू होगा, कोई पार्टिकुलर टाइम पे उसका एक ड्यूरेशन शुरू होने का एक निश्चित काल होगा। और बोलते नहीं है कि हर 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 चीज़ का एक समय होता है, तो वही बात है कि प्रोजेक्ट करने का, शुरू करने का एक समय होता है, प्रोजेक्ट कितना लंबा खींचेगा उसका भी एक समय होता है, और प्रोजेक्ट कब ख़त्म होगा, लास्ट कब होगा, उसका भी एक समय होता है। हाँ, कुछ ऐसा प्रोजेक्ट है जिसको हम लोग नहीं बता सकते हैं कि कितना लंबा खींचेगा। जैसे अगर मान के चलिए कि रिसर्च बेस्ड अगर कोई प्रोजेक्ट है, ठीक है, प्रोजेक्ट दो तरह का होता है, एक डिजाइन बेस्ड होता है, एक रिसर्च बेस्ड होता है। तो अगर मान लीजिए रिसर्च बेस्ड अगर आपका कोई प्रोजेक्ट है, जैसे कि सपोज कीजिए कि कोई बीमारी आ गया है अचानक, जैसे अभी कोरोना आया हुआ था, तो मान के चलिए कि कोई बीमारी आ गया है, उसका वैक्सीन हमको बनाना है। तो अब देख रहे थे ना कि सारा देश मिलकर वैक्सीन बना रहा था, लेकिन ये हो ही नहीं रहा था कि कोई वैक्सीन काम ही नहीं कर रहा था। अभी तो अभी के समय में तो एट प्रेजेंट में सारा वैक्सीन बन गया है, कोवैक्सीन और कौन कौन सा बहुत ये स्पुतनिक, सारा चीज़ बहुत सारा बन गया है। लेकिन जब ये नहीं बना था तो हर कोई ये नहीं जानता था ना कि इसका वैक्सीन कितना दिन में आएगा, छः महीना में, साल भर में, दो साल में, ठीक है। तो अगर कोई रिसर्च बेस्ड अगर आपका प्रोजेक्ट है तो उसका आप ड्यूरेशन क्लियर नहीं कर सकते। लेकिन अगर कोई आपका ऐसा प्रोजेक्ट है जैसे एग्जाम का तैयारी करना, तो इसका तो ड्यूरेशन आप फिक्स कर सकते हैं कि ठीक है एक साल का, जब जब कोई कर कर लिया है, जब कोई टॉप टॉप करता है, अगर वो बोल बोल रहा है कि आठ महीना नौ महीना में तैयारी की है, तो आप भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर कोई काम, ठीक है, अगर कोई काम कोई कर लिए है, इसका मतलब है कि वो आप भी कर सकते हैं, ठीक है। और अगर कोई काम कोई दूसरा व्यक्ति नहीं किया है तो वो काम तो आपको ज़रूर करना चाहिए, है कि नहीं? मतलब हर हाल में हमको काम करना है, ठीक।
तो ये हो गया कि एक स्पेसिफिक टाइम पे शुरू होगा, एक स्पेसिफिक ड्यूरेशन उसमें टाइम इन्वेस्ट करना होगा और एक पार्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पे आके प्रोजेक्ट हमारा क्या होगा, ख़त्म भी होगा। एक समय तो आएगा ना जब हम कहेंगे कि हाँ हमारा तैयारी ख़त्म हो गया और हमारा सिलेक्शन हो, एग्जाम निकल गया, हम बोल देंगे मेरा काम खत्म हो गया, अब हमारा जॉब लग गया, ठीक है, फुलफिल हो गया। अब बात करते हैं कि जो भी प्रोजेक्ट होगा उसको करने के लिए हमारे पास रिसोर्सेज का रिक्वायरमेंट होता है। रिसोर्स हमारे पास क्या क्या हो सकता है वो देखिए। तो जो बात मैंने बोला है ये यहाँ पे लिखा हुआ है, आप लोग लिख लेंगे। जो रिसोर्स हमारा होता है, कोई भी प्रोजेक्ट को ख़त्म करने के लिए रिसोर्स का रिक्वायरमेंट होता है और रिसोर्स हमारे पास जो होता है वो पांच कैटेगरी में मैंने डिफाइन किया है। एक मटेरियल रिसोर्स, कि आप किस तरह का मटेरियल यूज करेंगे, ठीक है, कौन सा मटेरियल यूज करेंगे, ये आपको बताएगा व्हाट का। आपके कोई भी पर्पस होता है तो आपके पास मन में क्या क्या आता है कि क्या करना है, ठीक है, कैसे करना है, कब करना है, कहाँ करना है, कौन करेगा, यही सब ना बात आता है कोई भी काम करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि व्हाट क्या करना है। अगर गेट का तैयारी करना है तो गेट के लिए एक अलग स्ट्रेटजी होता है, गेट का एक अलग मटेरियल आपको पढ़ना पड़ेगा। ईएससी करना है तो ईएससी के लिए थोड़ा सा एडवांस मटेरियल पढ़ना पड़ेगा। एसएससी जेई करना है तो थोड़ा सा कम डाउन में आके आपको मटेरियल सेलेक्ट करना चाहिए, उतना ज़्यादा डिटेल में जाके आपको स्टडी नहीं करना है, ठीक है। तो मटेरियल का सिलेक्शन हो गया कि व्हाट का आंसर आपको मटेरियल देगा। अब इक्विपमेंट का बात आता है कि हाउ, आपको तैयारी कैसे करना है। तो हाउ में इक्विपमेंट कैसे आता है। मान लीजिए अभी समय है कि ऑनलाइन स्टडी का ज़्यादा बढ़ावा है, तो आप मोबाइल में लेक्चर देख रहे हैं कि लैपटॉप में लेक्चर देख रहे हैं कि टैब में लेक्चर देख रहे हैं, ठीक है। फिर बात करते हैं कि स्पेस वेयर, मतलब कि आप अपने प्रोजेक्ट को कहाँ करना चाहते हैं। जैसे आप अपने एग्जाम की तैयारी को कहाँ करना चाहते हैं, घर में बैठ के करना चाहते हैं कि कहीं हॉस्टल में बैठ के करना चाहते हैं, कहीं अलग से रूम लेके करना चाह रहे हैं। अच्छा, अगर आप रूम ले रहे हैं तो क्या साथ में चार गो दोस्त होना चाहिए कि आपको पढ़ाई में डिस्टर्ब हो कि नहीं डिस्टर्ब हो, कि आपका ग्रुप का सिलेक्शन कैसा होना चाहिए, है कि नहीं। तो ये सब बहुत सारा फैक्टर है जो डिपेंड करता है, ठीक है। फिर बात करते हैं मैन पावर का, हु कौन करेगा, तो हम ही लोग ना करेंगे, तैयारी जो करेगा वही मैन पावर है। और जो टीचर से पढ़ रहे हैं तो वो टीचर भी हमारा मैन पावर में आ जाता है, man is also a resource, ठीक है। उसके बाद आंसर आता है कि टाइम when, तैयारी शुरू करना है, कब शुरू करना है। तो बताया है मैंने एक बात कि अगर आपको गेट या ईएससी का तैयारी करना है, एसएससी जेई का अगर तैयारी शुरू करना है तो एक पार्टिकुलर टाइम इंटरवल है कि इंजीनियरिंग में एडमिशन ले लिए अब तैयारी शुरू करते थे। अब कोई टेंथ पास करके एसएससी जेई का अगर तैयारी कर रहा है तो वो मतलब तैयारी कर सकता है क्या? वो कर ही नहीं सकता, उसका भी लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग उतना डेवलप ही नहीं हुआ है कि वो एसएससी जेई को तैयारी कर सके, ठीक है। तो material, equipment, space, man power, time, ये पांचों हमारा क्या होता है, रिसोर्स होता है। एक नोट पॉइंट ये है कि ज़रूरी नहीं है कि अगर आप किसी कंट्री में हैं और वहाँ पे बहुत सारा रिसोर्स है, रिच है आप मटेरियल रिसोर्स में, तो आप डेवलप्ड भी होंगे, आपके कंट्री का प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा होगा, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। क्योंकि जो मैंने बताया था ना कि मैक्सिमम यूटिलाइजेशन होना चाहिए रिसोर्स का, अगर जब तक कोई कंट्री अपने अवेलेबल रिसोर्स का मैक्सिमम यूटिलाइजेशन अपने लोगों को पहचानेगा नहीं कि हमारे लोगों में क्या टैलेंट है, हमारे लोगों में क्या स्किल है, जब तक उसको पहचान के उसको उस हिसाब से काम उससे नहीं लेगा, तब तक वो कंट्री डेवलप नहीं होगा, ठीक है। हमारे इंडिया का ही एग्जांपल ले लीजिए, यहाँ पे लोग स्किल के पीछे नहीं भागता है, है कि नहीं। यहाँ पे लोग एक रेस चला हुआ है कि हाँ ठीक है, कहीं भी घुस के तैयारी करने लगे कोई भी चीज़, अपना स्किल आदमी छुपा देता है और हर हर कोई यहाँ पढ़ के जॉब ही लेना चाहता है। ज़रूरी है पढ़ाई से ही जॉब मिलेगा, बहुत ऐसा प्रोसेस है जिसके थ्रू जॉब मिलता है और अच्छा अच्छा जॉब मिलता है, अच्छे रास्ते से जॉब मिलता है, ठीक है। तो अपना स्किल पे भी अगर काम किया जाए तो वो हमको डेवलप्ड बना देगा, लेकिन यहाँ तो अलग ही दौर है, ठीक है। तो एक नोट यही है कि country rich in material resource may not be rich in terms of their level of productivity. Higher level of productivity is mainly because of optimum utilization of resource, ठीक है। अब बात करते हैं कि हम लोग इंजीनियर्स हैं और हम लोग इंजीनियर डील करते हैं मटेरियलिस्टिक थिंग्स के बारे में, मतलब टेक्नोलॉजी, मटेरियल, यही सब हम लोग डिजाइन करते हैं और इसी के बारे में हम लोग डील करते हैं। अब लोग उस टेक्नोलॉजी को यूज कैसे करेगा, है कि नहीं। टेक्नोलॉजी आप भर भर के एटीएम खोल दिए चाहे सब जगह, और लोगों को एटीएम यूज करना मान लीजिए आ ही नहीं रहा है, तो वो लोग पैसा कैसे निकालेंगे एटीएम से, है कि नहीं। तो वहाँ पे फिर रोल आ जाता है मैनेजमेंट का, कि मैनेजमेंट क्या सर्विस प्रोवाइड करेगा कि लोग टेक्नोलॉजी से अपना ट्यूनिंग बना सके और टेक्नोलॉजी से अपना जो है आ, क्या बोलते हैं उसको, सिंक सिंक्रोनाइज हो हो पाए, सिंक हो पाए, कि टेक्नोलॉजी को यूज करना सीख पाए, ठीक है। जैसे इंडिया में ही अभी क्या है, टेक्नोलॉजी तो ठीक ठाक आ ही गया है, लेकिन क्या हम लोग उसका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन कर रहे हैं क्या? नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो जिस दिन हम अपने टेक्नोलॉजी को मैक्सिमम यूटिलाइज करना शुरू कर देंगे, उस दिन से हम लोग का भी प्रोडक्टिविटी का लेवल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ये एक इंट्रोडक्टरी लेक्चर था, लेक्चर नंबर वन। अब इसी तरह से हम लोग कम कम दस से पंद्रह मिनट के लेक्चर में डिवाइड करेंगे और हर एक लेक्चर में आगे भी देखते चले जाएंगे, ठीक है। Thank you.